देखे कल दोजार चोईश का सूरज उगएगा और ऐसे में देश और प्रदेश में पूरा देश देख रहा है कि इन पिछले मोधी जी के कालखंड में इन साड़े नो दस वर्षों में देश ने अनेक आयाम इस्ताभित की है ऐसे काम भी हुए जो भारत में कभी सोशे नहीं इसलिए 2026 में हमारे 500 वर्षों पुराना सप्ना प्रभो स्री रामलला मंदिर में विराजमान होंगे 2026 में 223 में हमने देखा कि किसम्रार्ट व्यह उस्ता है कि विश्व में पांसमें पाइदान पर पहुंची फिस प्रकार से खेलों में हमारे खिलाडियों ने देश में अच्छे आया मिस्तापित कि और कैसे गरीब के उत्थान के लिए किसान के उत्थान के लिए महिलाओं के उन्नती के लिए अनेक काम गरीब के उठान के लिए अनेक ऐसे काम थे जो बर्सों से देश के लोग इंजार कर रहे थे आज़ानी मोदीजी की सरकार में उन कामों को प्रगति और गती मिली है तो 2023 में देश और प्रदेश हर अक्षित्र में उन्नती और प्रगिती करें यही देश की जनता और प्रदेश की जनता कामना कर रही है और आज यह दोजार चोईस का वर्ष इससे प्रदेश के लिए और देश के लिए खुशाल बनें इसके लिए हम सब लोग कामना करते हैं